नमस्कार मेरे सभी प्यारे भाइयों बहनों, pitambara education चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत, वंदन, अभिनंदन। बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र टीईटी की इस श्रृंखला में आप सभी का एक बार फिर से वंदन, अभिनंदन। बढ़ते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। आज क्या खास होने वाला है, चलिए तब तक आप सभी कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और कर दीजिए लाइक, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहें। चलिए बढ़ते हैं अपने प्रश्नों की तरफ। पहला क्वेश्चन है, आपके विचार में शिक्षा तभी सार्थक होगी जब वह पाठ्यक्रम केंद्रित हो, छात्र केंद्रित हो, समाज केंद्रित हो या रोजगार केंद्रित हो। आंसर क्या होना चाहिए आपके अनुसार, बताइए। 44 का आंसर क्या होना चाहिए आपके अनुसार? जी देखिए, जी जी आंसर दीजिए आप। हम्म देखिए, पाठ्यक्रम केंद्रित हो आज शिक्षा तभी सार्थक हो जब पाठ पाठ्यक्रम केंद्रित हो, नहीं पाठ्यक्रम केंद्रित रहेगी तो ये तो गलत है ना। और समाज केंद्रित हो हो सकता है, लेकिन रोजगार केंद्रित हो ये तो नहीं है, क्योंकि शिक्षा का उद्देश्य होता है सर्वांगीण विकास करना, इसलिए ये नहीं होगा। बल्कि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए छात्र केंद्रित हो, जो कि जिसमें छात्र का हित हो, जिसमें छात्र के संपूर्ण व्यक्तित्व समाया हो, उसका संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास हो, ऐसा छात्र का पाठ्यक्रम होना चाहिए। इसलिए आंसर हो जाएगा इसका खा नंबर यानी बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आपके विचार में शिक्षण क्या है? शिक्षण क्या है? एक कला, एक कौशल, एक तपस्या, एक क्रिया मात्र। 45 का जी देखिए, कला शिक्षण क्या है? एक कला, कौशल, एक तपस्या, एक क्रिया मात्र। हम्म एक कौशल, एक कला, एक कौशल, तो एक कौशल हो जाएगा, एक हो जाएगा कौशल आपका शिक्षण। आपके विचार में शिक्षण क्या है? शिक्षण एक कौशल है, क्योंकि एक कौशल हर किसी के पास नहीं होता और जिसके पास हो जाता है वही इस कार्य को कर सकता है। आपको पता होना चाहिए भविष्य के टीचर है, और इसीलिए आप लोग नई नई स्किल्स को डेवलप करते हैं कि बच्चों को किस तरह से पढ़ाया जाए, किस तरह से सिखाया जाए। इसलिए इसका आंसर बी एकदम परफेक्ट रहेगा। एक तपस्या नहीं होगा, एकमात्र क्रिया जहाँ पे मात्र लगा हो, समझ लेना वो ऑप्शन ज़्यादातर गलत होते हैं। मैं आपको एक इफेक्ट बता रहा हूँ जो कि 99% काम करता है, ठीक है ना। हो सकता है एक परसेंट काम ना करे, लेकिन 99% तक काम करता है ये, ठीक है ना। इसलिए इसका आंसर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपके विचार में प्राइमरी शिक्षा निःशुल्क करने से क्या होगा? अध्यापक इसे गंभीरता से नहीं लेंगे, साक्षरता बढ़ेगी, स्कूल में शिक्षा का स्तर गिरेगा, उपरोक्त में से सभी। 46 का बताइए आंसर। जी बताइए। देखिए, प्राइमरी शिक्षा में निःशुल्क शिक्षा करने से अध्यापक इसे गंभीरता से नहीं लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। अध्यापक ऐसे ऐसा नहीं है कि निःशुल्क कर दें तो गंभीरता से नहीं लेंगे और टीचर उसे फीस मिले तो नहीं लेंगे, तो टीचर को तो सैलरी मिलना ही है, ठीक है ना, इसलिए ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा है साक्षरता बढ़ेगी, देखते हैं। तीसरा है स्कूल में शिक्षा का स्तर गिरेगा, ऐसा क्यों है भाई? इस, इस स्तर तो नहीं गिरेगा भाई, निःशुल्क शिक्षा करने से क्या स्तर गिर जाएगा? नहीं गिरेगा, और फिर इसलिए सभी तो हो ही नहीं सकता। तो अब आंसर बचा क्या आपका? अब आंसर बचा है आपका साक्षरता बढ़ेगी, क्योंकि हर बच्चा पढ़ेगा तो साक्षरता बढ़ेगी, इसलिए आंसर इसका होना चाहिए बी, एकदम सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यदि शिक्षक कहे कि मैं जो कुछ करता हूँ उस पर ध्यान ना दो, अपितु मैं जो कहता हूँ उसका अनुसरण करो, तो टीचर क्या करना चाह रहा है या क्या कहना चाह रहा है? छात्र उसके कहे अनुसार चलेंगे, छात्रों पर इसका अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा, छात्र शिक्षक की विद्वता का गुणगान करेंगे या छात्र शिक्षक का मजाक उड़ाएंगे। बताइए, चारों ऑप्शन ये आपके सामने रहे, बताइए अब क्या होना चाहिए इसका। जी फोर्टी सेवन का, जी देखिए, जो अब छात्र टीचर क्या कह रहा है, टीचर कह रहा है जो मैं कुछ करता हूँ उस पर ध्यान नहीं दो, बल्कि मैं जो कहता हूँ उसका अनुसरण करो, तो ये तो छात्र उसके कहे अनुसार चलेंगे, ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। छात्रों का इस पर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा, हाँ बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ये अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा छात्रों पर, क्योंकि टीचर जैसा करते हैं बच्चे उसका अनुसरण करते हैं, इसलिए ये, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल परफेक्ट सही हो रहा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा बी, छात्रों पर इसका प्रभाव अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए जरूरी है कि भाग्य का अनुकूल होना, पहला ऑप्शन, अवसर प्राप्त करने की क्षमता का होना दूसरा ऑप्शन, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से ना भागना, यह सभी। बताइए आप, अब बताइए अब क्या होना चाहिए इसका आंसर। क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए जरूरी है, क्या जरूरी है, चार ऑप्शन आपके सामने है, चौथा ऑप्शन और सभी है। बताइए आंसर, जीवन में सफलता पाने के लिए क्या जरूरी है इन चारों में से। जी बताइए आंसर। हम्म देखिए, भाग्य का अनुकूल होना, ये तो कोई बात ही नहीं होती, भाग्यवादी नहीं, नहीं, कर्मशील प्रधान होता, कर्म प्रधान होती, इसलिए भाग्य को अपन नहीं मानेंगे। अवसर प्राप्त करने की क्षमता, देखिए अवसर प्राप्त करने की क्षमता क्या, सभी को अवसर मिलते हैं, ठीक है ना। प्रतिकूल परिस्थितियों, जी वाला सही है, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से ना भागना, ये सही बात है, इसलिए इसका आंसर मेरे भाई बहनों गा सही हो जाएगा। अभी तक जिन भाई बहनों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर किया हो वो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगला क्वेश्चन है, अध्यापक को अपने उस छात्र पर गर्व करना चाहिए जो अपने जीवन के आदर्शों पर अड़िग है। यदि शिक्षक बन जाए तो समर्पण के छात्र छात्रों के लिए हमेशा सदैव प्रयासरत रहे, अनैतिकता के प्रति शांतिपूर्ण विरोध दर्शाए या उपयुक्त सभी। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। अध्यापक को अपने उस छात्र पर गर्व करना चाहिए जो क्या करे, अपने जीवन के आदर्शों पर अड़िग रहे। बताइए क्या होना चाहिए इसका? या शिक्षक बन जाए तो समर्पण के साथ छात्रों के हित में सदैव प्रयास रहता रहे, या अनैतिकता के प्रति शांतिपूर्ण विरोध दर्शाए। बताइए क्या होना चाहिए? तो ये सभी होना चाहिए। देखिए ये सभी अंश, इसका आंसर सभी होना चाहिए। देखिए क्या होगा, यदि आपका स्टूडेंट है वो अगर टीचर बन जाता है, ठीक है ना, हम्म, या कुछ भी हो जाता है, वो किसी जॉब में चला जाता है, तो आपको अच्छा लगेगा कब? जब वो अपने जीवन के आदर्शों पर अड़िग रहे, जी आदर अपने आदर्श ना छोड़े। दूसरी चीज़, बस शिक्षक बन जाए तो समर्पण के साथ छात्रों को पढ़ाए, है ना। तीसरी, अनैतिकता के प्रति शांतिपूर्ण पूर्वक क्या करे, विरोध करे। तो ये तो सभी आंसर अच्छे हैं ना, इसलिए सही आते हैं, अच्छे हैं, इसलिए सभी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि आपकी कक्षा में बच्चों की संख्या के अनुरूप फर्नीचर कम है तो आप क्या करेंगे? फर्नीचर कम है बच्चे ज़्यादा तो आप करेंगे क्या? प्रधानाचार्य जी से इसके प्रबंधन के लिए कहेंगे। दूसरा है छात्रों को कम फर्नीचर पर ही समायोजित करने का प्रयास करेंगे, बाद में प्रधानाचार्य को इसकी सूचना देंगे। यह है तीसरा ऑप्शन, कुछ छात्रों के खड़े होकर पढ़ने के लिए कहेंगे, या उपयुक्त में सभी। देखिए भाई, आप इसे समझ सकते हैं कि इसका आंसर क्या होने वाला है। देखिए, कक्षा प्रधानाचार्य से इसके प्रबंधन करने के लिए कहेंगे, ए, नहीं, ये वाला तो ज़्यादा सूट नहीं करता है, क्योंकि प्रधानाचार्य से इसके प्रबंधन के लिए क्या, उसके लिए तो पूरी टीम बैठेगी, उसके बाद फिर जो भी होगा उस हिसाब से अनुसार होगा, है ना। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी ये है छात्रों को कम फर्नीचर पर ही समायोजित करने का प्रयास करेंगे। भाई क्लास में तो तब तक देखिए, अब हल्के हल्के प्रधानाचार्य से कहने थोड़ी जाओगे आप तुरंत के तुरंत, जैसे यही क्लास लगी है कि प्रधान जी से शिकायत करने जाओगे कि फर्नीचर कम है, फर्नीचर का भी व्यवस्था करो, नहीं, वो तो प्रक्रिया लगेगी उसकी पूरी। तो इसलिए छात्रों पर, छात्रों को कम फर्नीचर पर ही समायोजित करने का प्रयास करेंगे, बाद में इससे प्रधानाचार्य से चर्चा करेंगे, लेकिन बाद में करेंगे, उस समय हाल के हाल नहीं करेंगे, ठीक है ना। इसलिए इसका आंसर दूसरा वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। स्कूल खुला खुला स्कूल व्यवस्था के संबंध में, यानी ओपन स्कूल होते हैं, इसके संबंध में आपका क्या विचार है? यह शिक्षा के प्रयास का अच्छा साधन है, इससे उन छात्रों को भी शिक्षा प्राप्त करने का मौका मिल जाता है जो किसी कारणवश पढ़ना छोड़ चुके हैं। तीसरा ऑप्शन, अपने घर बैठे पाठ्य सामग्री प्राप्त हो जाती है। चौथा, ए बी दोनों। बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर, बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर ओपन स्कूल्स के बारे में। जी ये ए और बी दोनों, यानी इससे ओपन स्कूल से क्या होता है, शिक्षा के प्रसार का अच्छा साधन है और उन छात्रों को भी अच्छा मौका मिल जाता है जो पढ़ना बीच में छोड़ चुके होते हैं, इसलिए दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसलिए ए और बी इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्कूल पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा शामिल करने का लाभ यह है, क्या लाभ होना चाहिए? स्कूल पाठ्यक्रम में जनसंख्या शिक्षा को शामिल कर रहे हैं तो इसका लाभ क्या होगा? इससे छात्रों को जनसंख्या विस्फोट के कारण उसकी समस्याओं से अवगत कराया जा सकेगा, या फिर इसे अपने परिवार को सुखी बना सकेंगे, इससे छात्र जनसंख्या नियंत्रण की विधियों को विषय में जानेंगे, या सभी। बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर। हम्म देखिए देखिए मैं आपको बता दूं, जनसंख्या शिक्षा को शामिल क्यों कर रहे हैं अपने पाठ्यक्रम में, स्कूली पाठ्यक्रम में। देखो इससे जनसंख्या को छात्र छात्र को जनसंख्या विस्फोट के कारण उपजने वाली समस्याओं के प्रति वो जागरूक हो जाएगा कि जनसंख्या बढ़ेगी तो कितनी प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, इसको वह अपने जीवन में ढाल सके, समझ सकेगा। दो चीज़, ऐसे छात्र अपने परिवार को सुखी बना सकेंगे, क्योंकि वह छात्र जब परिवार नियोजन की सब चीज़ें जानने लगेंगे तो अपने परिवार को निश्चित तौर पर वो अपने समय के अनुसार ही उसमें जो भी इंक्रीज या वृद्धि है वो कर सकेंगे, ठीक है ना। इससे छात्र जनसंख्या नियंत्रण की विधियों के विषय में भी जान सकेंगे बिल्कुल कि किन किन विधियों से छात्र अपने जनसंख्या को नियंत्रित कर सकते हैं। इसलिए इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, इसका आंसर उपरोक्त में सभी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक डॉक्टर और एक अध्यापक में ये समानता होती है कि दोनों ही समाज सेवी होती हैं, पहला ऑप्शन। दोनों ही निदान के पश्चात ही उपचारात्मक विधि अपनाते हैं, दूसरा ऑप्शन। दोनों आरंभ में है, एक जैसी शिक्षा ग्रहण करके आते हैं, या तीसरा ऑप्शन। और चौथा ऑप्शन है दोनों व्यवसायी हैं। बताइए, देखिए चौथा ऑप्शन तो देखते ही आप समझ गए दोनों व्यवसायी हैं, ये तो गलत बात है, व्यवसायी नहीं, व्यवसायी शब्द टीचर के लिए कभी यूज़ नहीं किया जाता, इसलिए ये गलत है चौथा ऑप्शन, ठीक है। और और ऑप्शन देख लेते हैं, और ऑप्शन क्या दे रहे हैं ये लोग, और ऑप्शन भी देख ले रहे हैं अपन लोग। देखिए आपको स्क्रीन पर आ चुके हैं और ऑप्शन, तो दोनों ही समाज सेवी होते हैं, भाई समाज सेवी दोनों ही समाज सेवी होते हैं। एक देखिए ये आंसर ज़्यादा सटीक नहीं बैठ रहा है। दोनों निदान के पश्चात, देखिए ये बात सही है कि दोनों पहले निदान करते हैं, यानी कमी को ढूंढते हैं। देखिए टीचर क्या होता है, टीचर बच्चे में ढूंढता है कि इस, ये सीख नहीं रहा है तो इसके कारण क्या है। इसी प्रकार से डॉक्टर भी सबसे पहले आप कोई बीमारी के लिए जाएंगे तो आपसे वो रिपोर्ट के लिए कहेगा कि भाई जाइए इसकी जांच कर लीजिए, या फिर इस रोग की आप पैथोलॉजी पे जाइए और इसकी टेस्ट करवा के लाइए कि आपको क्या है। जैसे मलेरिया बुखार आ रहा है तो मलेरिया की जांच के लिए लिख देगा वो आपको, फिर उसके बाद ही उपचार चालू करता है। मतलब पहले वो क्या करता है, पहले रोग की जड़ को पहचानता है, अर्थात की कमी कहाँ चल रही है, उसके बाद वो क्या करता है, उपचार शुरू करता है उस रिपोर्ट को देखने के आधार पर। इसी प्रकार से टीचर होता है, पहले क्या करता है, पहले वो बच्चों के वो देखता है कि बच्चों में कहाँ कमी है, यानी कहाँ सीखने में उसे प्रॉब्लम आ रही है, पहले उसका निदान करता है, उसके बाद फिर उस कमी को पहचान कर फिर उसका उपचार प्रारंभ करता है। इसलिए दोनों ही निदान के पश्चात उपचारात्मक विधि को अपनाते हैं, इसलिए खा नंबर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई प्रधानाचार्य अपने स्कूल का अच्छा परीक्षा परिणाम चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए? अपने छात्रों को ट्यूशन की सलाह देना चाहिए, एक तो बिल्कुल गलत हो जाएगा भाई, ट्यूशन की सलाह दोगे क्या? नहीं, नहीं देंगे, बिल्कुल नहीं देंगे सब। केवल मेधावी छात्रों को ही स्कूल में प्रवेश देना चाहिए, ये भी कोई बात नहीं, अगर मेधावी को स्कूल में प्रवेश दोगे तो अन्य बच्चे कहाँ जाएंगे, है ना। तीसरी चीज़ है, स्कूल में शिक्षण के स्तर को ऊंचा रखने का प्रयास करना चाहिए।
है ना। हाँ तो ये हो सकता है कि प्रयास करना चाहिए, प्रयास तो होना चाहिए, प्रयास तो होना चाहिए, ठीक है, उपरोक्त में से कोई तो हो ही नहीं सकता, इसलिए प्रयास करना चाहिए। गा नंबर को सही हो जाएगा, देखते ही साथ सही है। अगला क्वेश्चन है, नई नई बातें सीखने के लिए जरूरी है कि नई नई पुस्तकों का अध्ययन किया जाना, ऑप्शन पहला। दूसरा, अनुभवी और ज्ञानी लोगों का साथ पकड़ा जाए, दूसरा ऑप्शन। तीसरा ऑप्शन, नए नए स्थानों का भ्रमण किया जाए, चौथा उपरोक्त में सभी। बताइए फिफ्टी सेवन का क्या होना चाहिए जी, फिफ्टी सेवन का देखिए नई नई बातें सीखने के लिए क्या है, बिल्कुल सही बात है, हमें नई नई पुस्तकों का अध्ययन करना चाहिए, क्योंकि नई नई पुस्तकों में नया प्रकार का अलग अलग टाइप का, अलग अलग टाइप की किताबों में अलग अलग प्रकार का हमें ज्ञान मिलेगा। दूसरी चीज़, अनुभवी और ज्ञानी लोगों के साथ रहना चाहिए, बिल्कुल सही, उनसे भी नया नया ज्ञान मिलता है। नए नए स्थानों का भ्रमण किया जाए, किया जाना चाहिए, इसलिए इसका मतलब हो जाना चाहिए सभी, उपरोक्त में सभी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, मुझे सबसे अधिक परेशानी महसूस होती है कब? जीवन मूल्य गिरावट से, अपने प्रधानाचार्य से, अपने छात्र छात्राओं से, अपने अभिभावकों की उदासीनता से। बताइए फिफ्टी एट का क्या होना चाहिए जी। देखिए अपने प्रधानाचार्य से क्यों होगी परेशानी भाई, छात्र छात्राओं से नहीं होगी, अभिभावकों के से भी नहीं होगी, बोले जीवन के अगर मूल्यों में गिरावट आ जाए तो हमें प्रॉब्लम होनी चाहिए, ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपके विद्यालय में कुछ शिक्षक एक विशेष वर्ग के छात्रों के लिए परीक्षा में उदारता दिखाते हैं, इस पर आपकी क्या प्रक्रिया होगी? आप अन्य किसी की परवाह किए बिना अपनी निष्पक्षता को बनाए रखेंगी, प्रधानाचार्य से शिकायत करेंगी, इस आचरण के खिलाफ मुहिम छेड़ेंगी, उपरोक्त में सभी। क्या होना चाहिए आप, यानी कोई एक विशेष वर्ग का व्यक्ति है, कोई विशेष समाज का व्यक्ति है, तो वो केवल अपने समाज के व्यक्तियों के प्रति उदारता दिखा रहा है, तो आप इसके प्रति क्या करेंगे? ऑप्शन मैंने आपको सारे के सारे आपके सामने रख दिए, तो आंसर बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर बताइए क्या होना चाहिए जी। ये है आपका सही आंसर पहला, आप अन्य किसी की परवाह किए बिना अपनी निष्पक्षता बनाए रखेंगे, कौन क्या कर रहा है उससे मतलब नहीं, लेकिन हम निष्पक्ष रहेंगे, ये वाला सही हो जाएगा। शिकायत करने से भी क्या होगा, कुछ नहीं, आचरण के खिलाफ मुहिम छेड़ेंगे नहीं, नहीं, केवल ये पहला वाला ही सही है आंसर। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, शिक्षक की योग्यता और आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन कौन करता है? शिक्षक की योग्यता और आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन कौन करता है? उसके प्रधानाचार्य, विशेषज्ञ, उसके शिष्य, समाज के संभ्रांत लोग। देखिए प्रधानाचार्य इतना ढंग से नहीं कर पाएगा, विशेषज्ञ भी नहीं कर, उसके शिष्य जिसे वो पढ़ा रहा है, शिक्षक की योग्यता आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन उसके शिष्य ही कर सकते हैं, क्योंकि यदि आपने उनको सिखा दिया, उनको पढ़ा दिया, अगर उनको समझ में आ गया तो समझ लिया आपका शिक्षण सफल है। यदि टीचर्स अगर अपने स्टूडेंट्स को सेटिस्फाई नहीं कर सके, उन्हें समझा नहीं सके ढंग से, तो आपके टीचर में, आपकी क्वालिटी में कुछ ना कुछ कमी है, इसलिए ये आंसर सी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, क्या होना चाहिए? बालकों का सर्वांगीण विकास, शिक्षा ग्रहण करने के बाद नौकरी, छात्रों को साक्षर बनाना या छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास। बताइए देखिए भाई, बालकों का सर्वांगीण विकास सबसे अच्छा होता है क्योंकि इसमें सारे के सारे पहलू मौजूद हैं। इस आपको आंसर चाहिए ऐसा जो कि सॉलिड हो, आंसर ऐसा चाहिए जिसमें सारे के सारे ऑप्शन अपने आप ही क्या हो जाए, समाहित हो जाए, इसलिए पहला आंसर सही है। क्योंकि शिक्षा ग्रहण करने के बाद नौकरी, नौकरी के लिए अगर ऐसा तो है नहीं नौकरी के लिए पढ़ रहा हो, क्योंकि बच्चे को शिक्षा बनाती है, शिक्षित सभ्य बनाने के लिए होती है शिक्षा, एक अच्छा नागरिक बनाने के लिए होती है शिक्षा, उसमें सभी गुण आ जाते हैं, लेकिन नौकरी की कोई बात नहीं है। छात्रों को साक्षर बनाना, साक्षर बनाने से क्या होगा, जब तक साक्षर तो कुछ भी कोई भी हो जाता है, लेकिन शिक्षित होना एक बड़ी बात होती है, साक्षर नहीं शिक्षित होना चाहिए, इसीलिए साक्षर नहीं बनाना चाहिए। छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास, भाई देखिए जब सर्वांगीण विकास होगा तो छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास तो अपने आप ही हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर पहला सबसे अच्छा रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कक्षा में स्नेहपूर्ण सृजनशील शिक्षण ही सबसे बड़ी समाज सेवा है। आप इस कथन से क्या सहमत हैं, आंशिक रूप से सहमत हैं, खिन्न हैं या पूर्ण रूप से सहमत हैं? बताइए क्या होना चाहिए आंसर। हम्म जिन भाई बहनों का आ रहा है बी ऑप्शन तो ये सही है, नहीं sorry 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 A D option, sorry D option, D option बिल्कुल सही है। कक्षा में स्नेहपूर्ण और सृजनशील शिक्षण से ही सबसे बड़ी समाज सेवा, इस कथन से आप पूरी तरह सहमत हैं, क्योंकि बच्चों को डांटेंगे थोड़ी, स्नेहपूर्वक ही पढ़ाएंगे, सृजनशीलता के ऊपर उनको आगे ले जाएंगे, इसलिए हम पूरी तरह सहमत हैं। अगला क्वेश्चन है, कक्षा परीक्षाओं में अनुचित साधनों का प्रयोग का मूल कारण क्या है? परीक्षा की व्यवस्था का दोषपूर्ण होना, नैतिक मूल्यों का ह्रास, उपरोक्त दोनों एवं कठिन प्रश्नों का होना। बताइए परीक्षा में चीटिंग क्यों करते हैं स्टूडेंट्स, इसके लिए बताना क्वेश्चन ये पूछ रहा है आपसे। सिक्सटी फोर का आंसर बताइए। देखिए परीक्षा व्यवस्था का दोषपूर्ण होना, परीक्षा व्यवस्था में दोषपूर्ण होगा तभी बच्चे नकल कर पाएंगे, और नैतिक मूल्यों का ह्रास, इस इन दोनों ही कारणों से ये अनुचित साधनों का प्रयोग होता है, ठीक है, इसलिए दो इसका आंसर हो जाएगा गा, गा नंबर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक ही कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों की उपलब्धि अलग अलग पाए जाने का प्रमुख कारण है सिवाय एक के, क्या? अध्यापकों के शिक्षण में कमी, बच्चों के श्रम और एकाग्रता का भिन्न होना, जन्मजात योग्यता का अलग अलग होना, परि, परिवेश की भिन्नता का होना। बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर, बताइए। सिक्सटी फाइव का, सिक्सटी फाइव का आंसर जी का बिल्कुल सही है, अध्यापकों के शिक्षण में कमी है ना, अध्यापकों के शिक्षण में कमी, अध्यापक के शिक्षण में कमी है, इसलिए क्या हो रहा है कि उपलब्धि क्या हो रही है, बच्चों की उपलब्धि में भिन्नता आ रही है। अगला है आपका, यदि आपका लेख आपका कोई अन्य साथी अध्यापक अपने नाम से प्रकाशित कर देता है तो आप उसे क्षमा कर देंगे, इस बात पर ध्यान ही नहीं देंगे, उसे बुलाकर बात करेंगे, प्रकाशक को नोट क्या करेंगे, प्रकाशक को कानूनी नोटिस के द्वारा सूचित करेंगे। बताइए हम्म सिक्सटी सिक्स का जी घा है। प्रकाशक को इसका आ, इसको क्या करेंगे, प्रकाशक जो है प्रकाशक से वही सूचित करेंगे कि आपने मेरी नाम से मेरी आ, किसी अन्य की किताब कैसे छाप दी, तो उसे सूचित करेंगे ना, उसे बात करेंगे। ये वाली सही सही है। निम्न में से कौन सा कथन आज के परिप्रेक्ष्य में अधिक सही है? समाज की बुराइयों का प्रभाव स्कूलों में तेजी से पड़ रहा है, अध्यापकों की लापरवाही के कारण समाज के योग्य छात्र नहीं मिल पा रहे हैं। तीसरा है, अध्यापक ही छात्रों को पढ़ाकर भावी नागरिक बनाते, पढ़ने के बाद नागरिक भ्रष्ट हो जाते हैं। इसका तो मतलब यह है कि अध्यापक भ्रष्ट नागरिक पैदा कर रहे हैं। या सभी बताइए क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए? सिक्सटी एट का जी हाँ जी आपका सही आ रहा है, हाँ का नंबर बिल्कुल सही आ रहा है आपका जी। समाज की बुराइयों का प्रभाव स्कूल में तेज़ी से पड़ रहा है, इसलिए ऐसा सब कुछ हो रहा है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए बस। आजकल के अध्यापक और छात्रों के बीच अच्छे संबंधों की कमी का कारण क्या है? अध्यापकों की उदासीन या व्यावसायिकता, दूसरा है अध्यापकों की लगन और लगाव में कमी, तीसरा है छात्रों पर पाठ्यक्रम का भारी बोझ, चौथा है दोनों ही। बताइए आंसर क्या होना चाहिए? जी इसका होना चाहिए का और खा दोनों, यानी अध्यापकों की उदासीन और व्यावसायिकता और अध्यापकों की लगन और लगाव में कमी के कारण ही क्या हो रहा है, छात्र और अध्यापक के बीच संबंधों में कमी आ रही है। अगला क्वेश्चन है, छात्रों में साहस की भावना पैदा करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? उन्हें साहस और पराक्रम का बखान करना चाहिए, छात्रों को साहसिक कार्यों में लगाना चाहिए, दोनों उपरोक्त में दोनों या में से कोई नहीं। बताइए सिक्सटी वन का, सेवेंटी वन का जी गा नंबर बिल्कुल सही है, उपरोक्त में से दोनों, गा नंबर बिल्कुल सही है, उपरोक्त में से दोनों ये सही है। अगला क्वेश्चन है, आप अपने जीवन में किस व्यक्ति को अपने लिए आदर्श मानते हैं? सेवेंटी थ्री का जी उस नेता को जिसने देश की आज़ादी का बीड़ा उठाया, उस धर्मात्मा को जो केवल सत्य की शिक्षा का प्रचार करता है, उस महापुरुष को जो समाज को बुराइयों में पाक देखना चाहता है, और उस अध्यापक को जिसने अपनी सीमाओं में रहकर अपनी आपको उपयोगी शिक्षा दी। बताइए क्या होना चाहिए सेवेंटी थ्री का? जी आंसर हाल क्या लाना चाहिए, तुरंत आना चाहिए जी। घा नंबर सही होगा, उस अध्यापक को जिसने अपनी सीमाओं में रहकर आपको उपयोगी शिक्षा दी, ये वाला वो सही है, क्योंकि संतुलित शिक्षक ही एक अच्छा शिक्षक माना जाता है, इसलिए सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, प्रातः सभा में एक अध्यापक की क्या भूमिका होनी चाहिए? जो आपकी वो होती है वंदना, उस समय विद्यालय में वंदना होती है, सबसे पहले क्या भूमिका होनी चाहिए? छात्रों को पंक्ति में खड़ा करना चाहिए, छात्रों की पंक्तियों के सामने खड़ा होना चाहिए, प्रातः सभा के छात्रों से प्रेरणादायक कार्यक्रम तैयार करना चाहिए, प्रातः सभा में भाषण देना चाहिए। क्या होना चाहिए इसका सुबह सुबह के समय क्या करना चाहिए बताइए जी, बताइए सेवेंटी फोर का जी, जिनका आ रहा गा प्रातः सभा में जी, ये वाला सही हो जाएगा इसका।
प्रातः सभा के लिए छात्रों में प्रेरणादायक कार्यक्रम तैयार करवाने चाहिए, इसलिए गा नंबर सही है। अगला वाला क्वेश्चन है, यदि किसी छात्र का अभिभावक को आपके लिए आप, यदि कोई छात्र का अभिभावक जो आपसे अपरिचित है आपके घर पर मिलना चाहे तो अध्यापिका के रूप में आप क्या करेंगी? उसे नहीं मिलेंगी, उसे घर के दरवाजे पर खड़े खड़े मिल लेंगी, उसका बैठक में स्वागत करेंगे, उससे मिलने के लिए माता पिता की अनुमति लेंगी। क्या होना चाहिए? अभी महिला टीचर हैं तो क्या करेंगे बताइए। सेवेंटी फाइव का जी खा नंबर को सही है, उससे मिलेंगी तो आप महिला टीचर हैं इसलिए उससे मिलने से मना नहीं करेंगे, मिलेंगी, लेकिन घर के दरवाजे पर खड़े खड़े ही मिल लेंगी, अंदर नहीं बुलाएंगी या फिर ना ही उससे। इस प्रकार जी वाला सही आंसर है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, उस शिक्षक को समाज में वास्तविक मान सम्मान मिलना चाहिए जो अच्छे परीक्षा फल देने को महत्व देता हो, छात्रों के छात्रों में अति लोकप्रिय हो, अपने पद के दायित्वों का निर्वहन ईमानदारी और निष्ठा से करता हो, बहुत विद्वान हो। बताइए क्या होना चाहिए सेवेंटी सिक्स का? जी गा नंबर सही हो जाएगा। ये क्या करेंगे, ये ये करेंगे कि अपने पद के दायित्वों का निर्वहन ईमानदारी और निष्ठा से करता हो, इसलिए गा नंबर का सही हो जाएगा ये वाला, ठीक है जी। अगला वाला क्वेश्चन, एक मिनट जी, बिल्कुल आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए pitambara education channel को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको टाइम पर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you watching for this video.